Hi guys, I welcome you my YouTube channel skenglishpathshala. Guys, मैं आज आपको कक्षा पांचवी विषय पर्यावरण अध्ययन माह मार्च की वर्कशीट जो है सॉल्व करवा रहा हूँ दो दो हज़ार इक्कीस की। दोस्तों, इससे पहले मैंने कक्षा पांचवी के सारे विषयों को कवर करा दिया है, सारे विषयों की वर्कशीट सॉल्व करवा दी है, हिंदी, इंग्लिश, गणित और यह पर्यावरण है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से देख लें। बिना देर के शुरू करते हैं या वर्कशीट का सॉल्यूशन। आप अगर भारतीय क्रिकेट के टीम लीडर होते तो अपनी टीम को आप कैसे तैयार करते? यदि मैं भारतीय क्रिकेट टीम में लीडर बनूंगा तो मैं अपनी टीम के प्रत्येक सदस्य को खेल ज़्यादा प्रैक्टिस करने की सलाह दूंगा, है ना, प्रैक्टिस करने की सलाह दूंगा या प्रैक्टिस कराऊंगा। बढ़ते हैं आगे, वीडियो रोककर आप जो है उत्तर भी लिख सकते हैं। दूसरा है आपका क्वेश्चन, अगर आपके आसपास कोई व्यक्ति किसी जानवर को कैद कर परेशान करता है तो आप उसके बचाव के लिए क्या करेंगे, है ना। मैं उस व्यक्ति से जानवर को छोड़ने को कहूँगा और उसके बचाव के लिए वन विभाग की टीम को सूचित करूंगा। इसका उत्तर है। आगे देखें, कोविड नाइन्टीन स्थिति में आप लोग कैसे मदद पहुंचाएंगे? मदद किस तरह करना है आपको इस कोरोना काल में? कोविड नाइन्टीन की स्थिति में लोगों को मास्क लगाने और है ना दो गज की दूरी का पालन करने आदि विषयों में जागरूक करूंगा ताकि कोई भी व्यक्ति इस बीमारी से प्रभावित ना हो। या इस लिखा हुआ इस। बढ़ते हैं आगे, घर के बुजुर्ग से बात करके पुराने समय में उपयोग किए जाने वाली चार बर्तनी के नाम लिखिए। पुराने समय में मिट्टी के घड़े का उपयोग, मिट्टी के तांबे का उपयोग, मिट्टी के दिए, मिट्टी के गिलास आदि का उपयोग होता था, है ना। जो चार बर्तन है ना मिट्टी से बने हुए, उसके आपको बात करना है, तो कुछ भी आप लिख सकते हैं मन से। मुंह से निकलने, मुंह से निकली हवा से चश्मा साफ करने में मदद मिलती है, क्यों? क्योंकि मुंह से निकलती हवा में वाष्प होती है जिसे चश्मे कांच पर नमी आती है और नमी से चश्मे को साफ किया जा सकता है।
निम्नलिखित के उत्तर दो से तीन वाक्य में दीजिए। अगर किसान एक ही तरह के बीज बोए और एक ही तरह की फसल बोए तो क्या होगा? अगर किसान एक ही तरह की फसल बोए तो दुनिया में अन्य फसलों की कमी हो जाएगी। जैसे, है ना, यदि सभी किसान दाल उगाने लगे तो गेहूं, धान, चना आदि फसलों की कमी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, अगर आपको विद्यालय से घर जाने का नक्शा बनाना है तो दरवाजा, सीढ़ियाँ, है ना, बावड़ी, रोड के लिए कौन से संकेतों का प्रयोग करेंगे? तो घर के लिए इसका, सीढ़ियों के लिए इसका, है ना, बावड़ी के लिए इसका और रोड के लिए इसका। बढ़ते हैं आगे। सारणी को ध्यान से अवलोकन करिए और सोचकर सही उत्तर लिखिए। तो है ना, इसमें जाएगा डीजल। नेक्स्ट है, ईंधन की बचत के लिए हमें वाहनों का प्रयोग करना चाहिए। हमें इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली मोटरसाइकिल का प्रयोग करना चाहिए। प्रश्न दो है ना, तो टाफी की पन्नों से, है ना, पत्ते से, गुब्बारे, पेन के ढक्कन से, है ना। बढ़ते हैं आगे की ओर। खाद्यान्न और व्यावसायिक फसलों की सूची बनाकर तालिका में भरिए। तो ये आपको सूची गेहूं, चावल, मटर, उड़द, कपास, काफी, चाय, जूट। आप एक सार्वजनिक स्थान पर खड़े हो और अचानक जमीन हिलने लगे तो आप बचाव के लिए क्या करेंगे? यदि हम सार्वजनिक स्थान पर रहें तो और अचानक जमीन हिलने लगे तो वहीं जमीन पर लेट जाएंगे, है ना। सोचिए कृषि कार्य आप करेंगे, निम्नलिखित उचित क्रम में लिखिए। तो पहले किसको लिखना है आपको? पहले अपन खेत जोतते हैं, है ना, ये आपका सॉल्यूशन यहाँ पर है ना। पहले क्या करते हैं, खेत जोतने का कार्य करते हैं, बीज बोने का कार्य करते हैं, फसल में सिंचाई का कार्य करते हैं, फसल काटने का कार्य करते हैं और थ्रेसिंग करते हैं, है ना। फिर सांची स्तूप है, ये जबलपुर वदर कुदनी है ना, जबलपुर की वदर कुदनी है। यहाँ रायसेन जिले में स्थित है और यह जबलपुर में स्थित है। यह बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है और यह नर्मदा नदी के किनारे पर स्थित है ना। ये दो पार्ट आपके बने हुए हैं, एक इधर का सांची के स्तूप और ये। एक गिलास में पानी लेकर दिए गए पदार्थ को पानी में घोलने से अवलोकन को तालिका में लिखिए। तो घुल जाता है पानी, है ना, ये आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर है आपका, इतिहास के स्रोत के नाम लिखिए और पुराने समय के लोगों के बारे में जानकारी मिलती है। हमें खादन या खुदाई के दौरान प्राप्त हुए बर्तन, आभूषण, इमारत, हथियार एवं कई अवशेष पुराने समय के लोगों के बारे में जानकारी मिलती है। किस कारण से पीड़ित पौधे पास खींचे चले आते हैं? तो शिकारी पौधों से श्वास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। शिकारी पौधे किन जीवों का शिकार करते हैं? शिकारी पौधे चूहे, मेंढकों, कीड़े, मकोड़े और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। शिकारी पौधों का आकार किसके जैसा होता है? शिकारी पौधों का आकार लंबे घोड़े के जैसा होता है। शिकारी पौधे भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं? शिकारी पौधे भारत के मेघालय राज्य में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पन्ना, बैतूल और जबलपुर। इसके अलावा और भी आप देख लें, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, है ना, ये मैप नक्शे के आधार पर। आभूषण बनाने के लिए हम निम्नलिखित खाद्य पदार्थों का उपयोग करेंगे। अंगूठी में हीरा, कान में सोना, पायल के लिए चांदी का, अंगूठे के लिए तांबे का, नेकलेस के लिए बाईस कैरेट सोने, है ना, और तांबे का प्रयोग करेंगे, जिससे हम आभूषण तैयार कर पाएंगे। प्रोजेक्ट कहाँ है? जंगल कहाँ स्थित है? हमारे घर से पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित पहाड़ियों के दूसरी तरफ जंगल स्थित है। दूसरा प्रश्न है, पेड़ों का अलावा जंगल में क्या होता है? तो पेड़ों के अलावा जंगल में खतरनाक जंगली जानवर एवं कई प्रकार की बड़ी चट्टानें व झील, नदी, तालाब होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये आप देख लें, जंगल से मिलने वाली वस्तुएं निम्न हैं। औषधियाँ, इन, है ना, इन और औषधियाँ, इनका उपयोग कई रोगों से उपचार में होता है। लकड़ियाँ, लकड़ियों का उपयोग फर्नीचर के लिए किया जाता है। जंग, जंगल बादलों को अपनी ओर आकर्षित करके वर्षा कराते हैं, जिससे पानी की पूर्ति होती है। क्वेश्चन नंबर चार है आपका, जंगल में कई आदिवासी जातियां रहती हैं, जैसे गोंड, भील, मुंडा, खड़िया, है ना, उरांव, गोत आदि। उनके बाद पेड़ों के नीचे लकड़ियों की झोपड़ी बनाओगी। उनका भोजन पेड़ों से प्राप्त फल एवं जानवरों का मांस, वेशभूषा पेड़ों की छाल एवं पत्तों को शरीर से लपेट कर रखना। विभिन्न जंगली जानवरों के चित्र बनाओ। दोस्तों आपको जो भी जानवर पसंद है हाँ उनके चित्र आप बना लें। वनों की कटाई क्यों नहीं करना चाहिए? वनों से हमें कई प्रकार के लाभ होते हैं, है ना, लकड़ी प्राप्त, औषधि प्राप्त, ऐसे सहायक, इसलिए हमें इनकी कटाई नहीं करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका, जंगल के बारे में चर्चा करना हमें अच्छा लगता है क्योंकि इससे हमें कई नई जान जो हमें जानकारियां पढ़ने को मिलती हैं, जैसे जंगली रहवास, वेशभूषा आदि के बारे में। फिर अगला क्वेश्चन है आपका, जागरूकता लाने के लिए वन संरक्षण आपको क्या संदेश देते हैं? जागरूकता लाने के लिए वन संरक्षण पर लोगों को हम वनों के ना होने वाली हानियों से अवगत कराकर करेंगे ताकि वह वनों की कटाई ना करके वन संरक्षण करें। वन संरक्षण का मतलब होता है वन को लगाएं और वनों की रक्षा करें। पेड़ के लिए कोई एक स्लोगन लिखिए, तो स्लोगन यानी नारा, जन जन की यही पुकार, बच्चे कम हो वृद्ध हजार, है ना, वृक्ष हजार, सॉरी, जन जन की है यही पुकार, बच्चे कम हो वृक्ष हजार। आप जंगल के बारे में जानकर किस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे? मैं जंगल के बारे में जानकर हम निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि हम वनों से कई लाभ हैं जिससे हमारी कई आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। तब हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि हमें वनों को काटना नहीं चाहिए एवं इनका संरक्षण करना चाहिए। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।